हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे LSH versus SPB full stats plus info, यानी लासोफार हाइकर्स और सॉल्ट पॉन्ड ब्रेकर्स के बीच में जो vincy premier league का मैच नंबर 2 आज आपको खेला जाता दिखेगा। उससे पहले आपको बता दूं, मैच 1 जो है t10 लीग का, वो मैंने ऑलरेडी आपके लिए वीडियो कवर कर दिया है। इसके साथ साथ जो वर्ल्ड कप वुमेन्स का मैच आपको कल इंग्लैंड और न्यूजीलैंड वुमेन में देखने को मिलेगा, वो भी आपके लिए कवर कर दिया है। आपके लिए फुल आईपीएल भी लेके आने वाला हूँ, बहुत जोरों शोरों से कोशिश है कि लेके आऊँ। और लास्ट आईपीएल जैसे धूम मचानी है हमने, हर्षल पटेल, आवेश खान, मैच 1 2, चेतन सकारिया, ये सब प्लेयर्स हमें फिर से ढूंढने हैं, ठीक है। कौन से यंग प्लेयर्स अब इस बार हमें जिताएंगे, तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यूट्यूब पे हमें कर लेना है सब्सक्राइब। यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बेल आइकन आपको दिखेगी, उसको प्रेस करोगे भैया तभी तो आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आएगी। साथ ही में ये काम करने के बाद हमारा वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल है, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में। सो ये काम आप ज़रूर कर लें, डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट से हमारे टेलीग्राम चैनल में आ जाएं। सर्च करके ना आए, नहीं तो कोई ना कोई फेक चैनल आ जाएगा, आप वहाँ पहुँच जाएंगे। ऑलरेडी हमारा वेरीफाइड चैनल है, तो ज़रूर हम कोशिश करेंगे सीधा कि उनके चैनल हट जाएँ जो फेक चैनल्स हैं, लेकिन प्लीज़ आप यहाँ ध्यान रखें और सही चैनल में जुड़े वीडियो के डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट से। दोस्तों ये मैच का वेन्यू रहेगा आर्नस वाले सेंट विंसन। मैच 1 पे नजर रखिएगा, पिच का कुछ आइडिया लगेगा। हालांकि मैं आपको बता दूं तो मैंने जो ऑब्जर्व किया, यहाँ प्लेयर्स पे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है, पिच पे देखने वाला कुछ है ही नहीं है। ग्राउंड डिसेंट साइज का है, रन्स भी बन जाते हैं, विकेट्स भी एक जब गिरने पे आती हैं बहुत गिर जाती हैं। So overall just consider this neutral. मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कौन से प्लेयर्स अच्छे हैं, उन पर ही हम बात करेंगे, पिच से ज़्यादा इस पर फोकस करेंगे। अब देखो, मैंने ही प्लेयर मैचअप्स इंट्रोड्यूस किया था हमारी फील्ड में, अब हर कोई आपको बताता है, ठीक है, लेकिन हर मैच में प्लेयर मैचअप्स की इंपॉर्टेंस नहीं होती। मैंने देखा कुछ लोग ऐसे ऐसे मैचेस में जहाँ मतलब ही नहीं है वहाँ मैचअप बता रहे होते हैं। तो कहीं ना कहीं ना ये आपको पता होना चाहिए मैच वाइज क्या अपनी ऑडियंस को बताना है और क्या ज़रूरी है। और आप देखोगे ना, मैं वही करता हूँ, ज़्यादा ज्ञान भी ज़रूरी अच्छा नहीं होता, ठीक है, तो ध्यान रखो। तो यहाँ पे ज़्यादा ज्ञान मिलेगा कहाँ पे, आईपीएल में ऐसा ज्ञान मिलेगा लोग कहेंगे अरे ये स्टैट कहाँ से उठा के ले आए भाई, वो भी ढूंढ के लाऊंगा, ठीक है, आपके लिए। तो चलिए अब एसपीबी की यहाँ प्रोबेबल 11 देखते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी news, I think Sunil Ambris won't play, ठीक है, हाई चांस है सुनील इम्ब्रिस जो 40% जनता के कप्तान हैं खेलेंगे ही नहीं, मेरा ये मानना है, ठीक है। अब यहाँ I have reasons, I have my research, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। इनके हाई चांस हैं कादिर नेट और रिकफोर्ड वोकर के। नंबर 3 पे एटिकस ब्राउन, फिर रिकावो विलियम्स जो कि एक डिफरेंशियल प्लेयर है, रिकावो विलियम्स ध्यान रखना। Then Ryan John, इनके overseas player Dillon Johnson, Anton Lachman, के जोसेफ, केंसले जोसेफ है इनकी टीम में, स्प्रिंगर हैं एक अच्छे ऑलराउंडर, बेनिंगटन स्टेपलोन लास्ट सीजन के हाईएस्ट विकेट टेकर, कदीम एलाइने जो बहुत अच्छे बॉलर है, सीपीएल में भी खेलते हैं, ठीक है, और यहाँ पे डेवियन बार्नम, ये इनकी टीम हो सकती है। एसपीबी के हर प्लेयर के स्टैट्स देख लेते हैं।
स्टार्टिंग में एंसोन लैचमन है, जिन्होंने 24 मैच में 8 इनिंग्स खेली है, 40 रन, विकेट कीपर हैं टीम के, ज़्यादा बल्लेबाजी नहीं करते। कैसले जोसेफ ज़्यादा बल्लेबाजी करते हैं और इनको अगर आप विकेट कीपिंग के तौर पे खेलता देख रहे हो तो ये ओपनिंग पे भी आ सकते हैं। 16 मैच में 77 रन है और दो ओवर भी, दो मैच में ओवर भी किए इन्होंने, टोटल चार ओवर दो विकेट, ठीक है। सुनील इम्ब्रिस खेलते हैं तो सीवीसी के सीधा सीधा दावेदार है, बट I really doubt कि ये खेलेंगे कि नहीं, ठीक है। As per my research he is not available. Left hand batsman 28 match में 417 रन, 26 इनिंग्स खेली हैं, 20 का एवरेज है, 50 दो बार है, चौके 31, छक्के 27, ओवर एक ही है, बट ये प्लेयर काफ़ी सॉलिड है, तो इनको बल्लेबाजी के तौर पे आप ज़रूर अपनी टीम में कंसिडर करिए। आर्टिकल्स ब्राउन 25 मैच में केवल 118 रन, प्लेयर तो ठीक है, डोमेस्टिक लेवल पे आगे भी खेले हैं, बट टी टेन लीग में परफॉर्मेंस नहीं आया, चौके 10 है, छक्के 6 हैं, ठीक है। रिकफोर्ड वॉकर ओपनर है, अच्छे प्लेयर हैं, 27 मैच में एक सौ बासठ रन, 10 की एवरेज, लेकिन लास्ट सीजन ठीक खेले थे, चौके 11, छक्के 8। जॉर्डन सैमुअल पांच मैच में केवल तीन रन है, ज़्यादा कुछ बताने को नहीं है, लेकिन ये विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं, जो ज़्यादा लोगों को नहीं पता होगा क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में नहीं गिवन। रिकावो विलियम्स मैंने पहले बताया डिफरेंशियल प्लेयर है, दस मैच में एक सौ आठ रन है, बारह की एवरेज से, चौके पाँच, छक्के दस, छक्के लगाते हैं, इससे आइडिया लगा सकते हो, दस मैच में एक ओवर जीरो विकेट। देन इनके एक प्लेयर हैं जो अभी तक वीपीएल नहीं खेले, vincy premier league नहीं खेले, बट उनका डोमेस्टिक स्टैट्स is terrific. तेईस मैच में तीन सौ चौंसठ रन, सत्रह की एवरेज से, पचास दो, ये टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है। स्ट्राइक रेट वहाँ एक सौ अठारह का, चौके छक्के मारते हैं और तेईस मैच में नौ विकेट भी है, अच्छे खासे ओवर डाले हुए हैं। सो कहीं ना कहीं अगर स्प्रिंगर खेल रहे हैं, could be a spring for your team, और आपका ओपोनेंट हो सकता है उतना स्प्रिंग ना ले पाए और आप जीत जाएं, तो इनका ध्यान रखना। बाकी मैकडोनल्ड्स के भाई भी खेल रहे हैं, डिवोंटे मैकडोवल्ड, ठीक है, खास रिकॉर्ड नहीं है, लॉन्गर फॉर्मेट मैच खेले थे, आई थिंक फोर डे या फाइव डे मैच होगा अनलिमिटेड इनिंग्स का, अनलिमिटेड इनिंग्स नहीं अनलिमिटेड ओवर्स मुझे कहना चाहिए। सो एक मैच में एक विकेट वहाँ पे था, I am not so sure बल्लेबाजी भी शायद करते हो, बट जो इनका काम है मेजरली मुझे कुछ खास दिखा नहीं अभी तक, ठीक है। सो यंग प्लेयर है, it is it won't be much surprising to me कि ये ज़्यादा मैचेस ना खेलें, but there is a rule of one to two matches her player को, जो डेवलपमेंट प्लेयर है उनको खिलाना है। ये फोर्टीन्थ पिक थे ड्राफ्ट में, which was category reserve for development players, ठीक है। अब डेलोन जॉनसन की बात करते हैं, इनकी टीम के मेन प्लेयर हैं। अब क्योंकि यहाँ पे सुनील इम्ब्रिस नहीं है, ये ही इनके मेन प्लेयर हैं, वेस्ट इंडीज़ ए के लिए खेल चुके हैं। उनतीस मैच में एक सौ अस्सी रन और ओवर देख लो, उनतीस मैच में छप्पन ओवर, यानी अट्ठाईस मैच में अगर ये हर मैच में दो ओवर डाले भी ना तो वो छप्पन बनते हैं। अब एक मैच को छोड़ देते हैं इनके, तो ऑलमोस्ट पूरा ओवर ये कर रहे हैं, सत्ताईस विकेट भी इनके पास हैं। लास्ट वीपीएल में हाईएस्ट विकेट्स ली थी, टोटल तीस मैच में इनके पास पच्चीस विकेट हैं, रन्स भी थोड़े से कर लेते हैं। रियान जॉन इनके ओवरसीज प्लेयर हैं, वेरी गुड प्लेयर, दस मैच में चार विकेट, रन एक सौ अठारह, बट स्टार प्लेयर हैं, आप इनको जरूर अपनी ग्रैंड लीग टीम्स में कैप्टन कर सकते हो। कदीम एलेन है, इक्कीस वर्षीय प्लेयर है, सेंट लूसिया किंग्स के लिए लास्ट सीपीएल में खेले हैं, तीन मैच में तीन विकेट सीपीएल में उन्होंने निकाले थे, ओवर पांच किए थे तीन मैचेस में, लेकिन ये आपको दर्शाता है जो सीपीएल लेवल पे खेले हैं अच्छे प्लेयर हैं और ये भी इनके ओवरसीज प्लेयर हैं, आई थिंक रियान जॉन के साथ। बाकी डेवियन बार्नम है, सत्रह मैच में इनके पास बाईस रन है, नौ ही ओवर है, चार विकेट है लेकिन, ठीक है, तो इनका एक आधा ओवर आ जाता है, कई बार दो भी करवाए जाते हैं। तो अब हम बात करेंगे लसुफर हाइकर्स की। मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगी टीम में, आप देखोगे ऑलराउंडर्स बहुत अच्छे हैं।
So starting with opener Desron Maloney और जहील वॉल्टर्स ओपनिंग करेंगे, Dylan Douglas number three, Andrew Thomas number चार। टीम चाहे तो सीधा अपने पावर हिटर गिड्रन पोप को ऊपर भेज सकती है, जो आई थिंक अभी तक फोर्थ शार्लेट स्ट्राइकर्स में थे, उन्होंने इनको नहीं लिया। गिड्रन पोप दो तीन साल से अच्छा नहीं खेले हैं, बट अंडर नाइनटीन के टाइम पे ये बोला जाता था कि गिड्रन पोप वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलेंगे। उसके बाद उनके पास फिटनेस कंसर्न्स बहुत आए हैं। सो लेट्स सी क्या गिड्रन पोप कुछ अच्छा कर सकते हैं इस सीजन, तो ये डिफरेंशियल बन सकते हैं। केवम, मेरे को ध्यान नहीं है इनका सिलेक्शन कितना है, अगर कम सिलेक्शन है तो आपकी ग्रैंड लीग पिक बड़ी बन जाएंगे। केवम हॉज बहुत अच्छे प्लेयर हैं, ओवरसीज प्लेयर हैं, स्पिन करते हैं, ये भी सीपीएल में खेल रखे हैं सेंट लूसिया के लिए, हालांकि लास्ट सीजन में नहीं, उससे काफ़ी पहले, बट ओवर्स भी करते हैं और रन्स भी कर सकते हैं, स्पिन बॉलर हैं। Otni Lewis again spin bowler जो रन्स कर लेते हैं, very good player. Jeremy Lane fast bowler, थोड़े से रन्स ये भी कर सकते हैं। Then Cameron straw और ओजे मैथ्यूज में से अगर टीम को स्पिनर चाहिए तो ओजे, नहीं तो कैमरन स्ट्रॉ खेलेंगे। नाइजल स्मॉल और यहाँ पे रियाद विलियम्स में से कोई एक, और रोमारियो भी, भी फास्ट बॉलिंग करेंगे। ये लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, उनतीस मैच में तीन सौ सत्तर रन, पंद्रह की एवरेज, तब भी मैं ये कह रहा हूँ कि अच्छा रिकॉर्ड नहीं है बिकॉज इनकी एबिलिटी बहुत ज़्यादा है। पचास एक है, चौके बाईस, छक्के चौबीस, उनतीस मैच में तीन ओवर है और पैंतालीस रन खा के जीरो विकेट। डेजरन मोलोनी, ठीक है, पचास इन्होंने भी दो बार किए हैं, ये अच्छे बल्लेबाज हैं और इन्होंने एक ओवर डाला उसमें दो विकेट लेके गए थे। केवम हॉज ग्यारह मैच में एक सौ इक्कीस रन, बीस की एवरेज से, जबकि ये ग्यारह मैच में आप देखोगे लगभग तो उन्नीस ओवर पाँच विकेट, तो कहीं ना कहीं आपको ओवर दे देंगे दो, ठीक है, ध्यान रखना। आई थिंक इनको बल्लेबाजी सेक्शन में रखा हुआ है, so you should know that ये आपको ओवर दे देंगे। एंड्रयू थॉमस बीस मैच में एक सौ चालीस रन, चौदह की एवरेज है, छक्के ग्यारह लगाए हैं, ये देखने वाली बात है इनकी। बीस मैच में छः ओवर भी हैं, तीन विकेट। जहील वॉल्टर्स अट्ठाईस मैच में दो ओवर दो विकेट, बल्ले से कम अच्छा किया है, ज़्यादा अच्छा नहीं किया, लेकिन आप देखोगे अगर तो ये ओपनिंग पे आ सकते हैं, ठीक है। अंडर नाइनटीन खेलते थे इसके सेंट विंसेंट के लिए, कब, दो साल पहले तक। अब बात करें डिलन डुगलस, इकतीस मैच सेवन फोर्टी फोर रन, सैंतीस की एवरेज, पचास चार, इकतीस मैच में पचास ओवर पच्चीस विकेट, स्टार प्लेयर। इस टीम का सबसे की प्लेयर डिलन डुगलस है और आपके लिए मैच में सी ऑप्शन है। अभी मैक्सिमम लोगों ने वीसी कर रखा है, मैं आपको कैप्टन रिकमेंड करूंगा वो, लेकिन जब सुनील एम्ब्रिस नहीं खेले तो काफ़ी लोग इनको ही कैप्टन कर देंगे, ठीक है। तो ओटनी लुइस एक अच्छे प्लेयर हैं, इकतीस मैच में ओवर काफ़ी डाले हैं, चौबीस विकेट, रन भी कर सकते हैं। देन ओजे मैथ्यूज है, अगेन बीस मैच में रन तो चौबीस ही हैं, लेकिन ओवर अच्छे हैं, पंद्रह विकेटें। जेरेमी लाइने कुछ सीजन इन्होंने मिस किया, आई थिंक एक सीजन मिस किया है तीन में से, तो कहीं ना कहीं देखोगे तो नहीं, ये इंजर्ड हो गए थे आई थिंक पिछले सीजन के पहले एक दो मैच के बाद ही। तो इक्कीस मैच में छब्बीस रन है और विकेट भी चौबीस है, तो बॉलिंग से काफ़ी शानदार है, दो ओवर आपको करके देंगे। Then Ryan Williams, Romario Bibi, इसमें आप देखोगे दोनों ने लगभग बराबर ओवर डाले हैं, विकेटें ज़्यादा रोमारियो बीबी की हैं और इनिंग्स भी जबकि उनकी कम है, मैचेस भी कम है, तो रोमारियो बीबी ज़्यादा बेहतर है, बट हैविंग सेड that दोनों के एक दो ओवर हो सकते हैं। नाइजल स्मॉल अगेन चौबीस मैच में इनके पास भी ओवर हैं, ग्यारह विकेटें हैं, इनसे बेहतर मुझे इन दोनों का स्टैट्स लगे, स्पेशली बीबी के, ठीक है। कैमरन स्ट्रॉ उन्नीस मैच में छब्बीस ओवर बारह विकेटें। अब कोबी डेब्रियो एक नए प्लेयर हैं, लेकिन लास्ट सीजन में जब वो खेले हैं पांच मैच में तेईस ही रन है उनके और पांच मैच में चार विकेट भी है उनके नाम।
मैं करेक्ट करना चाहूँगा खुद को, this is not from last season, ये इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है, ये वीपीएल नहीं खेले हैं कोबी डब्ल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये समझ के चलो ये टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है। तो अब दोस्तों हम टीम करने चलेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन पे आएंगे। एक्चुअली गिड्रन पोप का काफ़ी हाई सिलेक्शन है। लाचमैन जोसेफ, एक्चुअली रिकॉर्ड किसी का कुछ खास नहीं है। जोसेफ जिनका सिक्स परसेंट सिलेक्शन है उसको आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में गिड्रन पोप को लेना ही बेहतर रहेगा। सो मैंने गिड्रन पोप को ले लिया है। दोस्तों बल्लेबाजी में I don't think Sunil Ambris खेलेंगे, खेलते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए, बट I feel कि वो नहीं खेलेंगे, तो मैंने उनको इग्नोर करके यहाँ पर डेजरन मलोनी को लिया है और कादर नेट को लिया है। ये दो तो मेरी टीम में रहेंगे ही क्योंकि काफ़ी अच्छे बल्लेबाज हैं और दोनों एक्सपेक्टेड है ओपनर। सुनील इम्ब्रिस खेलेंगे तो मैं डायरेक्टली उनको टीम में रखूंगा, ठीक है। देन यहाँ केविन होज है जो आप कुछ ओवर डाल सकते हैं, अच्छी पिक है आपकी ग्रैंड लीग की। यार एक ना मुझे बहुत बुरी बात लग रही है, अब सुनील इम्ब्रिस अगर खेलते तो केविन होज का सिलेक्शन उन्नीस परसेंट ही रहता, लेकिन जब लोगों को दिखेगा सुनील इम्ब्रिस नहीं खेलेंगे, लोग आएंगे सिलेक्शन के हिसाब से केविन होज को लेके चल जाएंगे, तो ठीक है। तो ये बात हम कर लेते हैं कि रिकफोर्ड वॉकर भी ओपनिंग पे आ सकते हैं, थॉमस वन डाउन आ सकते हैं, Jaheel Walters might open, not sure, कमालो कि इनका कोई खास रिकॉर्ड लगा नहीं मुझे। सो यहाँ पे सेफ पिक तो केविन हॉज ही है, और आपको अगर अभी एम्ब्रेस चाहिए एम्ब्रेस ले सकते हो, अर्टिकस ब्राउन चाहिए अर्टिकस ब्राउन ले लेते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली ना मुझे अपनी टीम में केवम हॉज को ही लेना है, इसके लिए मैं वन हंड्रेड वन परसेंट श्योर हूँ। लेकिन बहुत लोग होते हैं जो वीडियो प्रॉपरली नहीं देखते, एंड में टीम देख जाते हैं, तो अभी के लिए मैं अर्टिकस ब्राउन रख रहा हूँ ताकि केवम हॉज का सिलेक्शन कम रहे और ये हमारे फाइनली गेम चेंजर बन के जाएँ। मेरी टीम में हंड्रेड वन परसेंट रहेंगे केवम हॉज, ये चीज़ का ध्यान रखना, मैं पहले बता देता हूँ यार, छोड़ो इतनी क्या वो चीज़ क्रिएट करनी, सीधा केवम हॉज को ही लेते हैं टीम में, ठीक है। ऑलराउंडर्स में दोस्तों डिलन डुगलस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, उनको मैं लेके चलूंगा, वेरी गुड प्लेयर। ओटे लुइस को लेके चलूंगा, देखो ये दोनों आपको दो दो ओवर करके देंगे, प्लस ये रन्स भी कर सकते हैं, स्पेशली डिलन डुगलस। ओजे मैथ्यूज अच्छे प्लेयर हैं, स्पिन बॉलर हैं, जेरमी लाइने अच्छे बॉलर हैं, फास्ट बॉलर हैं, यहाँ पे आप दोनों को ले सकते हो। इसके अलावा दोस्तों रियान विलियम्स है, मैकडॉवल्ड है, सैमुअल है, इसमें मुझे स्प्रिंगर का रिकॉर्ड अच्छा लगा, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, ठीक है, स्प्रिंगर को। तो लाइने और मैथ्यूज में अभी मैंने लाइने को लिया है, आप यहाँ पे जेरेमी लाइन के अलावा ओजे मैथ्यूज को ले सकते हो। देन लास्ट ईयर के highest wicket taker Bennington Stapleton और डिलोन जॉनसन, इन दोनों को मैंने अपनी टीम में रखा है। के स्ट्रॉ अच्छे ऑप्शन है, रियान जॉन है, आर विलियम्स हैं, यहाँ मैंने लिया है आर जॉन को और रोमारियो बीबी को। देखो ये सभी दो दो ओवर डाल सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे यार रोमारियो बीबी की जगह कदीम अलाइन एक ऑप्शन आ रहे हैं, कदीम अलाइन को लेने का सोच लेते हैं क्योंकि ये सीपीएल में भी खेले हैं, ठीक है। बट यहाँ पे फिर ना लसुफर हाइकर्स की टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ये देखते हुए लसुफर हाइकर्स के बॉलर्स को विकेट ज़्यादा मिल सकती है, ये एक फ़ायदा मिल रहा है रोमारियो बीबी को। फिलहाल क्या करते हैं, यहाँ पे के अलाइने को ले लेते हैं, लास्ट प्लेयर हमारा डिफरेंशियल ही रहेगा, आप कैजरिक स्ट्रॉ को भी ले सकते हो, कैमरन स्ट्रॉ को इनफैक्ट, ठीक है।
कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने डिलन डुगलस को अपनी कैप्टनसी दी है इस मैच में। वाइस कैप्टनसी के लिए मैं आपको ओटनिल लुइस और यहाँ पे डिलोन जॉनसन को सजेस्ट करूंगा। अगर आपको ग्रैंड लीग में कैप्टनसी चाहिए आप रेयन जॉन को दे सकते हो, तो ठीक है। अभी कैप्टनसी डिलन डुगलस है और वाइस कैप्टनसी डिलोन जॉनसन। फिलहाल Johnson and Johnson baby soap नहीं लगाना, मतलब अगर आप बेबी हो तो लगा सकते हो, बट बेबी हमारी वीडियो क्यों देखेगा, बट डिलोन जॉनसन को ज़रूर वीसी लगा सकते हो। और कैप्टनसी मैंने डिलन डुगलस को दिया है। तो ये है मेरी टीम। अब देखो हॉज बड़े डिफरेंशियल है वीडियो में, बट I know selection पूरा हाई जाएगा। बाकी यहाँ रियॉन जॉन भी अच्छे ऑप्शन है। सो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, सीखने को कुछ मिला। I think there is hundred percent guidance in this video, कुछ कमी नहीं है वीडियो में। फुल ऑन मैंने मेहनत करी है, सिक्स टू सेवन आवर्स की रिसर्च मैंने दोनों ये वीपीएल के मैचेस पे करी थी, पूरा ड्राफ्ट देखा था आपके लिए, डेढ़ घंटे का ड्राफ्ट था। तो ये चीज़ का देख के चलो, there is lot of effort in it. मुझे पता है व्यूज़ कम आएंगे, अभी टी टेन के मैचेस पे लोगों का ज़्यादा ध्यान नहीं है, वुमेन वर्ल्ड कप में लोग इंटरेस्टेड हैं, बिल्कुल कोई शक की बात नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग आपकी इन्हीं मैचेस में आती है, इसीलिए मैंने आपके लिए ये वीडियोस बनाई हैं, ठीक है। तो और आपके कमेंट्स भी बहुत थे। बाकी आईपीएल में सपोर्ट करना, ये मैचेस करता हूँ ना आपके लिए कवर, बाकी लोग कहाँ आते हैं, आईपीएल में आते हैं, मस्त कमाते हैं और चले जाते हैं। मैं फुल ईयर आपके लिए काम करता हूँ, और अभी तो मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ फाइनल ईयर का, अदरवाइज नेक्स्ट ईयर से I will be full on in this field for you. तो प्लीज़ यहाँ पे सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करके यूट्यूब पे। राइट मैन को सपोर्ट करोगे तो फील्ड में राइट होगा, बड़े गिव अवेज मिलेंगे। और बड़ी बात पता है क्या है, बड़े गिव अवेज वाले अल्टीमेटली जहाँ गिव अवे जाना चाहिए वहाँ जाते भी नहीं है, यहाँ जाएंगे, तो ध्यान रखना, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लिया बहुत बढ़िया बात है, नहीं किया तो बहुत ही गलत बात है, बट कोई बात नहीं। और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में है, टेलीग्राम जुड़ना मत भूलना, वीडियो की डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। ढूंढ के दिखा दो बीस मिनट से पहले पहले, पंद्रह मिनट से पहले पहले इतना बड़ा वीडियो में डेटा।